मिस्टर बजाज का वकिल मिस्टर बजाज की मासी से कहता है कि मिस्टर बजाज पहली बार ऐसा परताब कर रहे हैं आज से पहलो नो ने कभी ऐसा नहीं किया महीं दूसरी और पेड़ना अपनी मासे कहती है कि मिस्टर बजाज ने उससे प्रामिस किया था कि वो अनुराग को कभी नुकसान नहीं पोचाएंगे तो वो ऐसा कैसे कर सकते हैं मिस्टर बजाज की माची और बहन भी ये सब सुनकर प्रेणा से कहती है कि इसका मतलब है तुम आज भी अनुराथ से प्यार करती हो तब ही उसी का ही साथ दिया ऐसा कहकर वो अपने कमरे में चली जाती है कमरे में जाकर माची तन्वी से कहती है जिस परिवार को रिश्रब ने अपने घर में जगा दी आज वही उसके साथ नहीं है ये सब प्रेणा सुन लेती है ये सुनकर प्रेणा पुलिस स्टेशन जाती है मिस्टर बजाज से मिलने मिस्टर बजाज से मिलकर प्रेणा कहती है आप क्यों सब के सामने इतने नाटक कर रहे हो, क्यों नहीं बेल करवा लेते इसी पर मिस्टर बजार पेड़ना से कहते हैं मैं कोई नाटक नहीं कर रहा वहीं दूसरी और अनुराग के होस्पीटल से घर वापस आ जाने से वासू परिवार बहुत खुश होता है और घर आते ही अनुराग पुलिस स्टेशन जाता है, अनुराग को घर से बाहर जाता देख अनुराग की मा उसे मना करती है पर अनुराग नहीं रुपता पुलिस स्टेशन में अनुराग देखता है कि मिस्टर बजाज और प्रिणा ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है यह देखकर पहले उसे गुसा आता है अब वही अपकमिंग ट्रैक में आप सभी को देखने को मिलेगा कि अनुराग समझ जाएगा प्रिणा ने जान बूच कर मिस्टर बजाज का हाथ पकड़ा था वो यह सब उसे दिखाने के लिए कर रही थी ताकि यह सब देखकर अनुराग अपनी जिल्दगी में आगे बढ़ सके वही अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि प्रिणा मारेगी अनुराग को चाटा क्योंकि अनुराग ने मिस्टर बजाज को अपनी जाल में फसाया था प्रिणा को पता चल जाएगा कि अनुराग का एक्सिरेंट मिस्टर बजाज ने नहीं करवाया था तभी प्रेणना पुलिस स्टेशन जातर मुस्टर भजाज की बेल करवाईगी तो क्या अब प्रेणना करने लगेगी अनुराग से नफरत क्या अब अनुराग का सथ जानकर प्यार बदल जाएगा नफरत में